क्लास फीचर इन क्विक बुक्स बहुत से ऐसे बिजनेस होते हैं जिनके या तो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स होते हैं या फिर वो बिजनेस एक से ज्यादा लोकेशन्स पर आपरेट कर रहे होते हैं इसी तरह बहुत सारे बिजनेस ऐसे होते हैं जैसे के नॉन प्रॉफिट ऑगनाजेशन्स उनके डिफ हैं ऐसे सिल्सले में जो कारुबार के ओनर्स होते हैं जो बिजनस ओनर्स होते हैं उनको हमेशा ऐसी financial reports required होती है अपने accounts department से जिस से वो अंदाजा लगा सके critical analysis कर सकें कि उनका कारुबार जो है मुख्तलिफ segments के साब से किस तरह perform कर रहा है जैसा कि हम बात करें profit and loss by department की तो यकीनी तोर पर कारुबार के जो owners होंगे वोई देखना चाह रहे होंगे कि कौन सा department जो है इस वक्त मुझे कितनी income अंकन के दे रहा है और किस department के उपर मैं कितना खर्चा इस वक्त कर रहा हूँ यानि कि अगर income का तालुक नहीं है location wise reports अपने extract करने की कोशिश करूँगा तो location wise ये बात मुझे पता होनी चाहिए कि किस location के उपर मुझे जएदा expenditure आ रहा है और कौन सी location मुझे कितना generate करके दे रही है income इसीदर अगर हम project wise बात करें उन funds की income and expenditure की report होती है कि कि कुस fund के अंदर हमें कितना income हम receive हुई कितना fund हमें receive हुई और उस fund के against हमने कितना expenditure कर लिया तो ये सारी जो reports होती है एक business owner को require होती है ये चीज़ हम quick book में कैसे कर सकते हैं ये चीज़ हम quick book में कर सकते है class feature को इस्तमाल करके class feature क्या है सबसे पहले हम ये देख लिए क्लास feature quick book में एक तरह की list है चार्ट of account की तरह की list होती है जिसके अंदर हम define कर सकते है departments, locations, funds, projects और भी किसी तरह की कोई भी आपके जहन में अगर को segment आ रहा है कि आपको report इस dimension से चाहिए तो आप class feature के अंदर class list के अंदर वो चीज़ आप create कर सकते हैं जो segment wise report आपको चाहिए वो class feature आपको मिल जाएगी तो चलते हैं quick book के अंदर to quick book के अंदर हम जा के देखते हैं कि Quick book के अंदर हम class feature को किस तरीके से हम use कर सकते हैं और class feature को इस्तमाल करने का तरीका कार क्या है QuickBook में, अगर हम आते हैं toを ListMenu में अगर हम आते हैं, तो ListMenu में यहाँ पार क equipped का एक feature हमें नजर आ आएगा Class list का feature यहाँ हमाँ पहसे हैं Class Feature को August केた का कार का है Class feature को आन क्रनेके लिए उन시면 QuickBooks के preferences कीन के शूरिप कारे को चेंच करना होगा इस पर टिक कर दीजिए और टिक करने के बाद नीचे आपके पास option आ रहा है prompt to assign classes का मतलब यह है कि जब भी quick book में आप data entry करेंगे तो अगर आप class assign नहीं करेंगे तो quick book आपको pop up देगा warning देगा कि आपने class assign नहीं की सिर्फ अभी आपने क्लासिस को आउन करना है prompt to assign classes को चेक करना है और प्रेस कर देना है OK को जिस वक आपने इसको OK को प्रेस करना है तो quick book क्या करेगा quick book आपका class feature आउन कर देगा list menu में जाए list menu में जाके नीचे देखें आपको सबसे पहले उपर चार्डफ अकाउंट, item list, fix asset, item list, price level list, sales text, code list और आखर में class list देखें पहले ये नजर नहीं आ रही थी अब ये class list आपको नजर आना शूरू हो गई है class list पे अब क्लिक करते हैं क्लिक करके हम उसको open करते है class पे इसको करे देखते है कि class list के अंदर हमें क्या है बिल्कुल एक blank window है ये बिल्कुल ऐसी window नजर आ रही है जैसे कि आपको चार्डफ अकाउंट में window थी ये बिल्कुल सी एक सीडी name list है name list के अंदर आपने names create करने है और यहां पर मैं क्या करता हूँ कि मैं कुछ departments जो है वो उनको thereण कर देता हूँ टॉ department केता है मेरे फास सबसे पहले मैं क्या करता हूँ मैं यहां पर लग देता हूँ procurement department यह मैं अपना पहला department create कर रहा हूँ को देख doublo मेरे class list में department मेरा create हो गया इसी तरह फिर मैं क्या करता हूँ मैं अपना दूसरा department मेरे पास जो available है मैं उसको create करता हूँ जो मेरा दूसरा department है मेरा दूसरा department है accounts department तो आपने देखें स्क्रीन के उपर आपके पर सामने आ रहे होंगे कि मैंने class feature के अंदर departments मैंने create कर लिये तो यह department wise मेरी segmentation जो मैंने create कर लिये quick books के class list के अंदर बड़ा असान है जस्ट आपने class list के अंदर आए class list के अंदर आए class list के अंदर आए class list के अंदर जाके आपने इसको classes on कर लेनी है अब अगर मैं यह अजियूम करता हूँ कि जो मेरा department है वो मुक्तलिफ locations से operate हो रहे है तो अगर मैं उन locations को भी यहाँ पे लेके आना चाहूँ तो मैं क्या करूँगा कि मैं देखें यहाँ पे एक north region create कर रहा हूँ north region को मैं sub class बना रहा हूँ किसकी sales department की यह बिल्कुल वैसे ही है कि जैसे chart of account के अंदर हम सब items create करते हैं यह बिल्कुल वैसा ही एक feature है तो मैं देखें आपके सामने क्या कर रहा हूँ मैं create करता हूँ जा रहा हूँ sales department के अंदर का है north region north region के अंदर मैंने क्या create कर दिया south region मेरे पास 2 regions हो गए sales department north region sales department south region यानि कि अब मैं sales department की भी report extract कर सकता हूँ मैं north region के हवाले से भी extract कर सकता हूँ और south region के हवाले से भी extract कर सकता हूँ यह देखे chart of account आपके सामने है इसके parent levels है, sub levels है बिल्कुल इसी तरह ही इसका parent level है और इसका sub level यहां पे आपको नजर आ रहा है अब आप देख सकते हैं कि मैंने स्क्रीन के उपर मैंने sales department और sales department के मैंने नीचे 2 regions create कर दिये यानि कि मेरे पास जो department है और अगर वो department मुक्तलिफ location से operate हो रहा है तो मेरे पास north region और south region भी यहां पर मौझूद है अब मैं क्या करता हूँ कि मैं आपको check भी करा देता हूँ कि यह किस तरह effect करेगा कि मैं अगर यहां पे कोई expense record करने जाता हूँ और expense record को करने के लिए मैं क्या करता हूँ कि मैं कोई expense select करता हूँ अपने chart of account से इस feature को हम आगे जाके detail में पढ़ेंगे कि expense कैसे record करते हैं यह आप देख सकते हैं कि मैंने advertising and marketing expense वाने select किया और यह आगे जाके देखें मुझे class नजर आ रही है class में जाके मैं क्या करता हूँ कि मैं यहां से जाके कुई भी department में select कर सकता हूँ जैसे marketing department है marketing department में यहां पे select हो गया और अगर मैं इसके लावा कुई और item जो है वो select करना चाता हूँ कुई और department select करना चाता हूँ तो मैं यहां से department select कर सकता हूँ तो अब मैं क्या करता हूँ मैं आपके सामने यह करता हूँ कि मैं तमाम जो मेरे departments हैं उनके नीचे मैं सब locations create कर देता हूँ ताके मुझे पता हो कि मेरे कौन-कौन से department किस-किस location से operate हो रहे है तो आप देश सकते हैं कि जाँ-जा मुझे regions required थे, मैंने department के रीचे वो regions create कर लिए है कि अब मुझे पता चल सकता है कि marketing department जो है वो मेरा north region के अंदर भी operate कर रहा है south region भी operate कर रहा है तो मैं अगर अपने marketing department के expenses जो है वो मैं track करना चाहूँ तो मैं north region wise भी track कर सकता हूँ, मैं south region wise भी track कर सकता हूँ जनाब ये है क्लास फीचर बहुत असान है कि आपने क्लास कैसे क्रिएट करनी है क्लास को आपने कैसे जो है वो उसके अंदर ने क्लास कैसे एट करनी है और उसके सब क्लास कैसे बनानी है तो यह जनाब हमारा class feature और class feature के अंदर हमने इस तरीके से classes को maintain करना है बड़ा असान है जी लिस्ट menu में जाना है class list में जाना है और class list में जाके हमने classes को maintain करना है तो उमीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी वीडियो को like कीजएगा चैनल को subscribe अगर आपने नहीं किया चैनल को subscribe कर लीजिए और वीडियो को share कर लेजिए अपना हलका अबाब में जहां रहें खुश रहें मस्करात रहें अपना ख्याल रखेगा विलेंगे हम अपनी अगली वीडियो में